बोनस शेयर जब आ जाए, जब बोनस शेयर आ जाए तब कैसे करेंगे? बोनस शेयर भी देते हैं या नहीं देते? आपने तो चैप्टर भी पढ़ लिया बोनस शेयर। तो बोनस शेयर देते हैं, तो बोनस शेयर में क्या होता है कि जो हम शेयर्स मानते हैं जो इशू किया गया है वो बिगनिंग, जिस दिन से ओरिजिनल शेयर होगा उसी दिन से हम मानेंगे कि वो इशू किया गया है। चलिए सर <coughs> इसके दो एग्जाम्पल लेंगे। एग्जाम्पल नंबर वन, प्रॉफिट एक लाख, एक चार दो हजार बाईस में, नंबर ऑफ शेयर्स दस हजार, तीस नौ दो हजार बाईस में हमने बोनस इशू किया। कैसे sir? One is to one. One is to one का मतलब क्या होता है? एक के बदले एक। कब दिया हमने बोनस? तीस नौ। Calculate EPS. Okay sir, EPS तो earning per share कैसे निकलेगा sir? Profit divided by divided by weighted average equity shares. Sir profit क्या है? एक lakh. Sir weighted average equity share ये पूरे साल रहा, और ये कितने महीने? बोनस शेयर हमने इस डेट दिया है, बोनस शेयर किस डेट पे दिया? सितंबर। तो आप देखोगे बोनस शेयर सितंबर तो छह महीने ही होते हैं, लेकिन बोला गया है as 20 के अंदर भैया बोनस शेयर तो आप इसी के ऊपर दे रहे हो, तो इसका मतलब हम मान लेंगे कि बोनस शेयर आपका स्टार्टिंग से चला आ रहा है, ऐसा नहीं कि आज की बात है। ये बोनस शेयर कब से मान लोगे? तो बोनस शेयर जो आपको मिला है कितना मिला है? वन इस टू वन का मतलब बोनस शेयर की बात करें तो बोनस शेयर्स भी कितने निकल के आएंगे? दस हजार। तो इस दस हजार को भी आपको मानना पड़ेगा शुरू से ही बारह बटे बारह। शुरू से मतलब जिस दिन से इसका, जो दिन इसका तय हुआ है उसी दिन से मानना पड़ेगा आपको। ठीक है, क्लियर? तो चलिए आ जाइए, क्या आया हमारा? एक लाख डिवाइडेड बाय दस और दस बीस हजार, ईपीएस पांच रुपए। एग्जाम्पल नंबर इसी का टू, प्रॉफिट एक लाख। सर एक दस दो हजार बाईस में शेयर्स आउटस्टैंडिंग जो था वो था पांच हजार। बोनस एक तीन दो हजार तेईस में, बोनस जो था एक तीन दो हजार तेईस में जो कि कितना था? <coughs> वन इज टू वन कर लिया। अब निकालना है हमें ईपीएस। सर बार बार फॉर्मूले लिखने की जरूरत नहीं है, ईपीएस क्या आएगा बताइए साहब? ईपीएस क्या आएगा? एक लाख डिवाइडेड बाय पाँच हजार। सर ये इस डेट पे था तो इसका वेटेड कैसे निकालेंगे, छह बटे में बारह, हाँ या ना। अब बोनस शेयर मिला है, बोनस शेयर्स भी कितना मिला है हमारा, हमारे एग्जाम्पल के हिसाब से तो पाँच हजार ही होगा। वन इस टू वन का मतलब एक के बदले एक, तो पहले कितना था पाँच हजार, जिसके पास पाँच हजार था उसको कितने मिल गए होंगे, पाँच हजार मिल गए होंगे। जिसके पास पाँच हजार था उसको टोटल पाँच हजार मिल गए होंगे। तो इस बोनस शेयर्स को हम कब से मानेंगे इशू था, जिस दिन से ओरिजिनल शेयर था उसी दिन से बोनस शेयर को मान लिया जाएगा। तो ओरिजिनल शेयर किस दिन से था सर, तो बोनस शेयर भी मान लिया जाएगा। समझ में आया? तो एक लाख डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय, आप इस क्वेश्चंस को देख रहे हो ना, सिर्फ इतने इतने से क्वेश्चंस आएँगे आपके पाँच नंबर के, सिर्फ ये सॉल्व करना है, इसमें कुछ है ही नहीं कि आगे कुछ करने वाले हैं, बस आपसे ईपीएस पूछा जाएगा। बताइए यहाँ तक किसी बच्चे को कोई डाउट? जितने बच्चे लाइव में फटाफट बता दे, किसी को कोई डाउट, किसी को कोई डाउट? मैंने बोला जिस दिन हमारा पुराना शेयर जिस पे बोनस मिलेगा, जिस डेट पे वो होगा उसी डेट से मानना होगा, ठीक है, क्लियर हो गया bonus. Buy back of shares, sir buy back of shares का मतलब क्या होता है? आपने चैप्टर पढ़ा हुआ है, अपने शेयर को खुद ही खरीद लेना। मान लो प्रॉफिट एक लाख, एक चार दो हजार बाईस में दस हजार, फ्रेश इशू, फ्रेश इशू तीस नौ दो हजार बाईस, दो हजार, बाय बैक, बाय बैक एक एक दो हजार तेईस, ठीक है, बोनस अभी डाला नहीं इसमें, ठीक है। चलिए ईपीएस निकालिए सर। ईपीएस एक लाख डिवाइडेड बाय, ये शुरू से है तो क्या लिखें, दस हजार डिवाइडेड बाय इंटू बारह बटे प्लस, ये कब हुआ तीस नौ को, तो कितने महीने के लिए, तो दो हजार इंटू में बारह बटे में छह बटे बारह, six by twelve. Buy back में हमारे शेयर्स क्या होते हैं, घट जाते हैं तो माइनस, तो क्या करेंगे माइनस कितने, एक हजार डिवाइडेड बाय बारह तो रहेगा, लेकिन एक एक को है तो एक एक से आगे कितना जाएगा, तीन, तीन महीने। सॉल्व कर लीजिए, एक हजार आ जाएगा और चार ढाई सौ, बारह सौ पचास प्लस दस हजार, एक ग्यारह दो सौ पचास, एक लाख ग्यारह दो सौ पचास। कैलकुलेशन आप कर सकते हैं अपने आप ही। ये आ गया एट पॉइंट, बताइए समझ में आया? एक क्वेश्चन देख लीजिए, आपकी किताब का क्वेश्चन है। <coughs> अरे मैं तो सोच रहा हूं कि आज ही खत्म कर दें इसको। सर क्या कहता है, कहता है नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर एक चार दो हजार इक्कीस कितने का साहब, तीन हजार का। Fresh issue सात सौ बीस शेयर फॉर कैश कब, इकतीस आठ। बायबैक चार सौ अस्सी कब, डेटेड गिवन है। Calculate weighted average number of equity, यानी सिर्फ वेटेड एवरेज पूछा है। ऐसे सवाल भी पांच नंबर के पूछे जा सकते हैं आपसे। ईपीएस मत निकालो, बस वेटेड, क्योंकि आपने जितने भी सवाल देखा उसमें कमाल किसका था, वेटेड एवरेज। प्रॉफिट का कुछ कर ही नहीं रहे थे हम, ठीक है। तो सर कैसे निकालेंगे weighted average? Weighted average equity share साहब, जो हमारा पहला शेयर था तीन हजार, तो ये तो इंटू हो जाएगा बारह बटे बारह पूरे साल के लिए, प्लस सात सौ बीस कितने महीने रहेगा आगे, अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, सात महीने, seven by twelve plus buy back, buy back क्या करें, माइनस, माइनस बाय बैक क्या कर दे, माइनस। कितने बाय बैक है हमारे, चार सौ अस्सी। कब करा है, फरवरी में, तो फरवरी और मार्च दो महीने के लिए टू बाय ट्वेल्व। सॉल्व करिए, तीन हजार माइनस सात सौ बीस इंटू सात, चार प्लस चार सौ बीस माइनस अस्सी, जवाब क्या आया, ठीक है। अगला सवाल, ये सारे ऐसे सवाल है ना, अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए ना कैलकुलेटर पे निकाल लोगे। लेकिन मैं एक बात बोलूँगा, क्योंकि जितना आसान है उतनी जल्दी भूला भी जाता है, तो आप इसको अच्छे से रिमाइंड करेंगे, ठीक है ना। जितने भी बच्चे हैं उसको अच्छे से देखेंगे और अच्छे से रिमाइंड करेंगे। ओपनिंग बैलेंस ऑफ शेयर्स 1/4/2021 को 2000 और 31/1 को इशू कर दिए 610 रुपए का एक, ओके, और 5 रुपए पेड अप है, 10 रुपए का ईच था लेकिन पेड अप कितना है 5। कैलकुलेट सीखा है अभी एग्जाम्पल में, मैंने सारे एग्जाम्पल ले लिए जितने बन सकते थे। तो क्या निकालना है, नंबर ऑफ वेटेड एवरेज। तो weighted average equity share is equal to 2000 into twelve by twelve plus छह सौ कितने महीने भाई, इकतीस एक है तो जनवरी तो गया, फरवरी और मार्च रहा दो बटे बारह, लेकिन 10 में से 5 पेड अप है तो क्या कर देंगे पांच बटे दस। निकालिए 2000 प्लस 50, आंसर आ गया।